दिसंबर 2021 और जून 2022 एग्ज़ाम का जो session है वो फिर से मर्ज होगा। पूरा इस वीडियो में बताया जाएगा, तो अंत तक बने रहिए। लेकिन उससे पहले आपके लिए ज़रूरी update,
UNACADEMY लेके आया है आप सभी के लिए C S R U G C NET 2022 के लिए all India mock test. So देखिए, ये कंप्लीट फाइनल रिवीजन है सी एस आर स्टूडेंट्स के लिए। अब देखिए, जिनका साइंस स्ट्रीम है उनका एग्ज़ाम आता है C S R U G C NET के अंडर। तो देखिए, उनको अपनी बेटर प्रिपरेशन करने के लिए ऑल इंडिया मॉक टेस्ट के जरिए तैयारी करने के लिए एक बेहतर मौका दिया जा रहा है UNACADEMY की तरफ से, जिसमें देखिए आप all India mock test join कर सकते हैं। सो देखिए, ये 23 जनवरी यानी कि 23 जनवरी 2022 से 6 फरवरी 2022 तक चलेगा। सो देखिए, इसमें जो मॉक टेस्ट रेडी किए गए वो टॉप एजुकेटर के द्वारा किए गए हैं। इसमें पूरा आपका सिलेबस कवर होगा, आपको देखिए एक्सपीरियंस मिलेगा। एग्ज़ाम जैसे आप देने चाहते हैं ना, आपको पूरा वहाँ पे एक्सपीरियंस होगा कि आपको एग्ज़ाम कैसे देना है। सो सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। सो जल्दी से एनरोल करिए। इसके लिए आपको हमारा REFERRAL CODE यूज़ करना है STUDYBHARAT10, जिसके जरिए आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। कोर्स का लिंक और REFERRAL CODE का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अभी जाइए, अभी परचेज करिए और अपनी स्टडी को सबसे बेहतर बनाइए।
तो सबसे पहले बात करते हैं जून 2020 के एग्ज़ाम से। आप सभी को पता है कि जो जून 2020 का एग्ज़ाम था, ठीक है, वो हो गया। उसके बाद बारी आई थी दिसंबर के एग्ज़ाम पे। देखिए, जून 2020 का एग्ज़ाम भी डिले हुआ था, सितंबर के मंथ में हुआ था, है ना। तो फिर आई थी बारी दिसंबर 2020 की। दिसंबर 2020 के एग्ज़ाम के बारे में कहा गया था ये होगा मई 2021 को, यानी कि दिसंबर 2020 की जो टर्न थी वो आनी थी मई 2021 को। अब बारी आती थी कि जून 2021 का एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। यानी कि देखिए, कोरोना की वजह से जून 2020 का ऑलरेडी एग्ज़ाम डिले हो गया, दिसंबर 2020 का एग्ज़ाम मई 2021 में होना था। तो उसके बाद बारी आनी थी जून 2021 की। तो हुआ क्या कि जब फिर से 21 में मई का एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, मई 2021 में होने वाला एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, फिर नया नोटिस आया कि अब दिसंबर 2020 और जून 2021 का जो एग्ज़ाम है वो आपस में मर्ज हो जाएगा, ठीक है। यानी कि उन्होंने बोला कि दिसंबर 2020 और जून 2021 का जो एग्ज़ाम था वो मर्ज होके होगा। अभी देखिए, जैसे अभी हुआ था ना एग्ज़ाम, वो दिसंबर 2020 और जून 2021 का मर्ज वाला एग्ज़ाम था। उसमें क्या हुआ कि दोनों session के एग्ज़ाम निपट गए, दिसंबर 2020 और जून 2021 का। तो देखिए, अब बारी आई थी दिसंबर 2021 की, ठीक है। दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम दिसंबर में होना था, लेकिन जो अभी मर्ज वाला एग्ज़ाम था वो ही जनवरी के मंथ में ख़त्म हुआ। तो देखिए, जब दिसंबर के एग्ज़ाम की बारी आनी थी लेकिन पिछला ही एग्ज़ाम जनवरी में ख़त्म हो रहा है, तो दिसंबर का एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। तो अब देखिए, जैसे अभी 2022 चल रहा है तो दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम अभी पेंडिंग है, ठीक है। अभी देखिए बारी आएगी जून 2022 की, ठीक है। यानी कि देखिए दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम अभी हुआ नहीं है, वो डिले है जून 2022 की। अगर मान लीजिए जून में इस बार एग्ज़ाम होता है तो पहले इसे कवर किया जाएगा दिसंबर 2021 को, फिर इसे कवर किया जाएगा। तो हो सकता है 99% चांस है कि दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम और जून 2022 का एग्ज़ाम फिर से मर्ज हो जाए, कि ताकि दोनों ही एग्ज़ाम एक बार में हो जाए। अब देखिए यूजीसी की जो ऑफिशियल जो आप साइट देखेंगे वहाँ पे बताया कि यूजीसी एग्ज़ाम साल में सिर्फ दो बार होता है, तीन बार नहीं हो सकता। तो देखिए अगर दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम हो, जून 2022 का एग्ज़ाम हो, ठीक है, दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम हो, तो ये तीन एग्ज़ाम बनते हैं। यूजीसी कहता है कि साल में दो एग्ज़ाम होंगे, लेकिन एग्ज़ाम बनते हैं तीन। ऑलरेडी डिले एग्ज़ाम है लेकिन तीन एग्ज़ाम बनते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, दिसंबर 2021 और जून 2022 का मर्ज होके एक एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद दिसंबर की बारी आएगी, तो दिसंबर 2021 जून 2022 का एक एग्ज़ाम हो गया और उसके बाद दिसंबर 2022 की बारी आएगी, तो दो एग्ज़ाम इस बार साल में होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जो एग्ज़ाम ऑलरेडी डिले चल रहा है दिसंबर 2021 का और जून 2022 का एग्ज़ाम जो है वो मर्ज होके फिर से एक बार एक ही एग्ज़ाम होगा, तो उसके बाद सीधा ही बारी आएगी दिसंबर 2022 की, तो इससे क्या है, कंटिन्यूटी बन जाएगी। तो अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो अभी लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए। सो मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।